हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठ की Geography की टेक्स्ट बुक, जिसका पांचवा अध्याय है उद्योग, उद्योगों में आज सूती वस्त्र उद्योग के बारे में ए टू जेड इंफॉर्मेशन हम प्राप्त करने वाले हैं। हमारे भारत देश में सूती वस्त्र उद्योग कौन-कौन से शहरों में विकसित हुआ है, विश्व के प्रमुख सूती वस्त्र उत्पादक देश कौन-कौन से हैं, ऐसे महत्वपूर्ण फैक्ट आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो यह वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। ओके, चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करें। तो कक्षा आठ की Geography की टेक्स्ट बुक, जिसका पांचवा अध्याय है उद्योग, और यह अध्याय में आज हम सूती वस्त्र उद्योग के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले सूती उद्योग से, सूती वस्त्र उद्योग से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण शब्द है टेक्सटाइल। यह टेक्सटाइल शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई? देखो, टेक्सटाइल शब्द लैटिन के टेक्सियरे से व्युत्पन्न किया गया है, जिसका अर्थ बुनना होता है। टेक्सटाइल शब्द लैटिन के टेक्सियरे से व्युत्पन्न किया गया है, जिसका मीनिंग होता है बुनना। तो यहां से एक पहला क्वेश्चन, टेक्सटाइल शब्द कौन सी भाषा से व्युत्पन्न हुआ है? बताइए, टेक्सटाइल शब्द कौन सी भाषा से व्युत्पन्न हुआ है? लैटिन भाषा से। सही आंसर है ऑप्शन सी। और अब बात करते हैं सूती वस्त्र उद्योग की। तो धागे से कपड़े की बुनाई एक प्राचीन कला है। कपास, ऊन, सिल्क, जूट और पटसन का प्रयोग वस्त्र निर्माण में होता है। वस्त्र निर्माण में कुदरती रेशों का इस्तेमाल होता है। कौन कौन से कुदरती रेशे? कपास, ऊन, सिल्क, जूट और पटसन। उपयोग में लाए गए कच्चे माल के आधार पर वस्त्र उद्योग का वर्गीकरण किया जा सकता है। रेशे वस्त्र उद्योग के कच्चे माल है। रेशे प्राकृतिक या मानव निर्मित हो सकते हैं। प्राकृतिक रेशे कौन कौन से हैं? ऊन, सिल्क, कपास, लिनन और जूट। जबकि मानव निर्मित रेशे कौन कौन से हैं? नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्रेलिक और रेयन। एक बार फिर से पढ़ ले कि रेशे वस्त्र उद्योगों के कच्चे माल है। रेशे प्राकृतिक या मानव निर्मित हो सकते हैं। प्राकृतिक रेशे ऊन, सिल्क, कपास, लिनन और जूट से प्राप्त किए जाते हैं, जबकि मानव निर्मित रेशों में नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्रेलिक और रेयन शामिल है। यहां से दो क्वेश्चन आपके लिए। पहला क्वेश्चन, निम्न में से एक प्राकृतिक रेशा नहीं है। बताइए, निम्न में से एक प्राकृतिक रेशा नहीं है।
तो रेयन मानव निर्मित रेशा है, तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से एक मानव निर्मित रेशा नहीं है। मानव निर्मित रेशा नहीं है, तो कपास एक प्राकृतिक रेशा है, मानव निर्मित रेशा नहीं है, तो आंसर बनेगा ऑप्शन बी। बाकी नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्रिलिक और रेयन यह सभी मानव निर्मित रेशों के एग्जाम्पल है। सूती वस्त्र उद्योग विश्व के प्राचीनतम उद्योगों में से एक है। 18वीं सदी की औद्योगिक क्रांति तक सूती वस्त्र हस्तकताई तकनीकों एवं हथकरघों से बनाया जाता था। दोस्तों, सूती वस्त्र उद्योग विश्व के प्राचीनतम उद्योगों में से एक है। 18वीं सदी की औद्योगिक क्रांति तक सूती वस्त्र हस्तकताई तकनीकों एवं हथकरघों से बनाया जाता था। तो 18वीं सदी में पावर लूम ने पहले ब्रिटेन में और बाद में विश्व के अन्य दूसरे भागों में सूती वस्त्र उद्योगों के विकास को आगे बढ़ाया। दोस्तों, पावर लूम की खोज की गई तो पावर लूम की वजह से पहले ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई और बाद में विश्व के अन्य दूसरे भागों में सूती वस्त्र उद्योगों का धीरे-धीरे विकास हुआ। आज भारत, चीन, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका सूती वस्त्र के महत्वपूर्ण उत्पादक देश है। याद रख लो कि सूती वस्त्र के महत्वपूर्ण उत्पादक देश कौन-कौन से हैं? भारत, चीन, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका। तो यहां से एक क्वेश्चन, सूती वस्त्र का महत्वपूर्ण उत्पादक देश नहीं है। सूती वस्त्र का महत्वपूर्ण उत्पादक देश नहीं है, कौन सा? कनाडा। बाकी भारत, चीन, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका सूती वस्त्र का महत्वपूर्ण उत्पादक देश है। भारत में अत्युत्तम गुणवत्ता के सूती वस्त्र उत्पादन करने की गौरवपूर्ण परंपरा रही है। भारत में हाई क्वालिटी वाला सूती वस्त्र बनाया जाता है। ब्रिटिश शासन से पूर्व हाथ से कते और हाथ से बुने हुए वस्त्रों का एक विस्तृत भारतीय बाजार था। दोस्तों, जब हमारे भारत देश में अंग्रेज शासन नहीं था तब हमारे भारत देश में सूती वस्त्र का एक विस्तृत बाजार था। ढाका का मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के कैलिको तथा बुरहानपुर, सूरत और वडोदरा के सुनहरी जरी के काम वाले सूती वस्त्र गुणवत्ता और डिजाइनों के लिए विश्व विख्यात थे। दोस्तों, किस देश की या कौन से शहर की कौन सी चीज फेमस है वो याद रख लीजिए। ढाका बांग्लादेश की कैपिटल, ढाका का मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के कैलिको तथा बुरहानपुर, सूरत व वडोदरा के सुनहरी जरी के काम वाले सूती वस्त्र गुणवत्ता और डिजाइनों के लिए विश्व विख्यात थे।
लेकिन हाथ से बने होने के कारण सूती वस्त्र का उत्पादन महंगा और बनने में अधिक समय लेता था। इसीलिए परंपरागत सूती वस्त्र उद्योग पश्चिम के नए वस्त्र मिलों से प्रतिस्पर्धा नहीं कर सका, जो सस्ते व अच्छी गुणवत्ता वाले वस्त्रों का निर्माण यंत्रीकृत औद्योगिक यूनिट में करते थे। दोस्तों, वेस्टर्न कंट्रीज में यंत्रों से सूती वस्त्र बनाए जाने लगे, जो भारत देश में हाथ से बने वस्त्रों की तुलना में अधिक सस्ते और अच्छे दिखते थे। यानी कि हमारे भारत देश में सूती वस्त्र उद्योग यह यंत्रीकृत औद्योगिक यूनिट के कारण बर्बाद होने लगे। कहाँ का मलमल विश्वविख्यात था बताइए? कहाँ का मलमल विश्वविख्यात था? ढाका का मलमल विश्वविख्यात था। सही आंसर ऑप्शन डी। पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल मुंबई में अठारह में स्थापित की गई। यह भारत के लिए महत्वपूर्ण फैक्ट है कि हमारे भारत देश में पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल कब और कहां स्थापित की गई थी? तो मुंबई में 1854 में। कोष्ण आर्द्र जलवायु, मशीन आयात के लिए पत्तन, कच्चे माल की उपलब्धता और दक्ष श्रमिक इस प्रदेश में इस उद्योग के द्रुत फैलाव में सहायक रहा। प्रारंभ में यह उद्योग महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में अनुकूल आर्द्र जलवायु के कारण पनपा, लेकिन वर्तमान में आर्द्रता कृत्रिम रूप से उत्पन्न की जा सकती है और कच्ची कपास शुद्ध होती है एवं वस्त्र उत्पादन प्रक्रिया में इसका वजन कम नहीं होता, इसीलिए यह उद्योग भारत के विभिन्न भागों में फैल गया है। कोयम्बटूर, कानपुर, चेन्नई, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, पुडुचेरी और पानीपत कुछ अन्य महत्वपूर्ण केंद्र है जहां पर सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है। एक बार फिर से पढ़ लो कि पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल मुंबई में 1854 में स्थापित की गई। कोष्ण आर्द्र जलवायु, मशीन आयात के लिए पत्तन, कच्चे माल की उपलब्धता और दक्ष श्रमिक इस प्रदेश में इस उद्योग के द्रुत फैलाव में सहायक रहा। प्रारंभ में यह उद्योग महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में अनुकूल आर्द्र जलवायु के कारण पनपा, लेकिन वर्तमान में आर्द्रता कृत्रिम रूप से उत्पन्न की जा सकती है और कच्ची कपास शुद्ध होती है एवं वस्त्र उत्पादन प्रक्रिया में इसका वजन कम नहीं होता, इसीलिए यह उद्योग भारत के विभिन्न भागों में फैल गया है। और दोस्तों, हमारे भारत देश के सूती वस्त्र के प्रमुख उत्पादक शहर कौन-कौन से? तो कोयम्बटूर, कानपुर, चेन्नई, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, पुडुचेरी और पानीपत कुछ अन्य महत्वपूर्ण केंद्र है जहां पर सूती वस्त्र बनाए जाते हैं। क्वेश्चन, पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल कहां स्थापित की गई थी? बताइए, पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल कहां स्थापित की गई थी? मुंबई में। एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि हमारा भारत देश का पहला लौह इस्पात का कारखाना कहां स्थापित किया गया था? सही ऑप्शन चुनिए, वीडियो को पॉज करें और नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर भी लिखे। ओके, आगे बात करें तो सूती वस्त्र उद्योग का महत्वपूर्ण केंद्र है सूती वस्त्र उद्योग का महत्वपूर्ण केंद्र है अहमदाबाद भी, मुंबई भी और लुधियाना भी। तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी। क्या आप जानते हैं, यह टाइटल से NCERT की यह टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन दी गई है, जहां से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए क्वेश्चन भी बन सकते हैं कि देश में प्रथम वस्त्र उद्योग 1818 में कोलकाता के समीप फोर्ट गैलेस्टर में स्थापित हुआ था, लेकिन कुछ समय बाद यह बंद हो गया था। तो यहां से कौन सा क्वेश्चन बन सकता है कि देश में प्रथम वस्त्र उद्योग कब स्थापित हुआ था? देश में प्रथम वस्त्र उद्योग स्थापित हुआ था 1818 में। तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। देश में पहले सूती वस्त्र की यंत्रीकृत मिल कहां बनी थी, कब बनी थी? अठारह में। कहां पर बनी थी? मुंबई में। अब अहमदाबाद की बात करें, अहमदाबाद गुजरात में साबरमती नदी के तट पर स्थित है। अठारह में यहां पहली सूती मिल स्थापित हुई थी। यह यथाशीघ्र ही मुंबई के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा वस्त्र निर्माता नगर बन गया और अहमदाबाद को प्रायः भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। यहां से क्वेश्चन कि भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? अहमदाबाद को। मुंबई के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा वस्त्र निर्माता नगर कौन बन गया है? अहमदाबाद। अनुकूल अवस्थिति कारक अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योगों के विकास में सहायक थे। अहमदाबाद कपास उत्पन्न करने वाले क्षेत्र के बहुत निकट स्थित है। यहाँ कच्चा माल आसानी से उपलब्ध होता है। जलवायु कताई और बुनाई के लिए आदर्श है, यानी कि अनुकूल परिस्थिति के कारण यहाँ अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योगों का विकास हुआ है। क्वेश्चन, निम्न में से किस शहर को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को। अहमदाबाद में पहली सूती मिल कब स्थापित हुई थी? अहमदाबाद में पहली सूती मिल स्थापित हुई थी अठारह में। दोस्तों आपने तीन वर्ष याद रख लिए। एक तो पहला सूती वस्त्र का कारखाना कोलकाता के निकट कब? 1818 में। हमारे भारत देश में पहली यंत्रीकृत सूती वस्त्र मिल कहां बनी थी? मुंबई में। कब बनी थी? अठारह में। और अहमदाबाद में पहली सूती मिल कब स्थापित हुई? अठारह में। सपाट भूभाग और भूमि की आसानी से उपलब्धता मिलों की स्थापना में उपयुक्त है। गुजरात और महाराष्ट्र राज्य की धनी घनी आबादी इस उद्योगों को कुशल और अर्धकुशल श्रमिक उपलब्ध कराते हैं। दोस्तों यहाँ घनी आबादी से उद्योगों के लिए कुशल और अर्धकुशल श्रमिक आसानी से मिल जाते हैं। सुविकसित सड़कें और रेल मार्गों का जाल सूती वस्त्रों को देश के विभिन्न भागों में आसानी से पहुंचाने में मदद करता है और इस तरह इसकी बाजार तक सरल पहुंच उपलब्ध हो जाती है।
क्वेश्चन, अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योगों का विकास होने का प्रमुख कारण क्या है? बताइए। सभी सेंटेंस ध्यान से पढ़ने होंगे कि अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योगों का विकास होने का प्रमुख कारण क्या है। एक तो अहमदाबाद कपास उत्पन्न करने वाले क्षेत्रों के बहुत निकट स्थित है, जी हाँ। यहाँ कच्चा माल आसानी से उपलब्ध होता है, बिल्कुल सही बात। यहाँ की जलवायु कताई और बुनाई के लिए आदर्श है, यह कथन भी बिल्कुल सही है। तो हमारे लिए सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी कथन बिल्कुल सही है। आगे बात करें तो नजदीक में मुंबई पत्तन इसे मशीनों का आयात करने और सूती वस्त्र के निर्यात की सुविधा प्रदान करता है, परंतु हाल के वर्षों में अहमदाबाद की सूती मिलों की कुछ समस्याएं हैं। बहुत से वस्त्र मिल बंद हो चुके हैं। देश में नए वस्त्र केंद्रों का विकास और अहमदाबाद की मिलों में मशीन प्रौद्योगिकी का नवीनीकरण न होना इसका प्रमुख कारण है। दोस्तों, हमारे भारत देश के और शहरों में भी सूती वस्त्र उद्योगों का विकास हुआ और हमारे अहमदाबाद में क्या हुआ कि मिलों में मशीन प्रौद्योगिकी का नवीनीकरण न होना, इसकी वजह से यहाँ धीरे-धीरे सूती वस्त्र मिल बंद होने लगे। क्या आप जानते हैं कि भारतीय वस्त्र उद्योगों के कुल उत्पादन का लगभग एक तिहाई हिस्सा निर्यात किया जाता है? हमारे भारतीय वस्त्र उद्योग के कुल उत्पादन का लगभग एक तिहाई हिस्सा, कितना? एक तिहाई हिस्सा निर्यात किया जाता है। आगे दोस्तों एक एक्टिविटी दी गई है कि दर्जी की दुकान से विभिन्न प्रकार के कपड़ों के टुकड़े इकट्ठे कीजिए तथा उन्हें सूती, रेशमी, कृत्रिम रेशे वाले और ऊनी कपड़ों में वर्गीकृत कीजिए। आपको एक एक्टिविटी यह अध्याय में दी गई है कि आपको दर्जी की दुकान की विजिट लेनी है, यहाँ से विभिन्न प्रकार के कपड़ों को इकट्ठा करके सूती, रेशमी, कृत्रिम रेशे वाले और ऊनी कपड़ों में वर्गीकृत करना है टुकड़ों को। ओके, आगे बात करें ओसाका, जापान का प्रमुख सूती वस्त्र उत्पादक यह शहर है ओसाका। <clears throat> ओसाका जापान का एक महत्वपूर्ण वस्त्र निर्माण केंद्र है। यह जापान का मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है। ओसाका जापान का मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है। ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग का विकास कई भौगोलिक कारणों से हुआ है। दोस्तों कौन कौन से भौगोलिक कारणों से ओसाका में यह सूती वस्त्र उद्योगों का विकास हुआ है? तो देखो, ओसाका के चारों ओर का विस्तृत मैदान सूती वस्त्र मिलों के विकास के लिए आसानी से भूमि उपलब्ध सुनिश्चित कराता है। कोष्ण आर्द्र जलवायु कताई व बुनाई के लिए बहुत ही उपयुक्त है। इसके अलावा और भी दोस्तों भौगोलिक कारण है जिसकी वजह से ओसाका में यह सूती वस्त्र उद्योग विकास हुआ है। आगे बात करेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। निम्न में से किस शहर को जापान का मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है? भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, जापान का मैनचेस्टर ओसाका। सही आंसर ऑप्शन बी।
योडो नदी मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध कराती है। ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग विकास हुआ है। इनके पीछे एक और रीजन है क्या कि योडो नदी मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध कराती है, श्रमिक आसानी से उपलब्ध है, पत्तन की अवस्थिति कच्चे कपास को आयात करने और वस्त्रों के निर्यात की सुविधा उपलब्ध कराती है। ओसाका का वस्त्र उद्योग पूर्णतः आयातित कच्चे मालों के ऊपर निर्भर है। दोस्तों यहाँ जापान में कपास का उत्पादन नहीं होता, लेकिन ओसाका में जो सूती वस्त्र उद्योग विकास हुआ है तो यह पूर्णतः आयातित कच्चे मालों के ऊपर निर्भर है। कपास मिस्र, भारत, चीन और यूएसए यानी कि अमेरिका से आयात की जाती है। परिष्कृत उत्पादन अधिकांशतः निर्यात किया जाता है। दोस्तों ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग का विकास तो हुआ है, लेकिन यहाँ कच्चा माल कहाँ से आयात किया जाता है? मिस्र, भारत, चीन और अमेरिका से, और परिष्कृत उत्पाद अधिकांशतः निर्यात किया जाता है। क्वेश्चन, ओसाका में सूती वस्त्र उद्योगों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? दोस्तों यहाँ चार कथन है, कौन सा कथन सही नहीं है? चार सेंटेंस ध्यान से पढ़ेंगे। ओके, कोष्ण आर्द्र जलवायु कताई व बुनाई के लिए बहुत ही उपयुक्त है। जी हाँ। योडो नदी मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध कराती है, बिल्कुल सही। वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल स्थानीय किसानों से प्राप्त होता है, यह कथन बिल्कुल गलत है। हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन सी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ कपास मिस्र, भारत, चीन और यूएसए से आयात की जाती है और परिष्कृत उत्पाद अधिकांशतः निर्यात किया जाता है, और ओसाका का वस्त्र उद्योग पूर्णतः आयातित कच्चे माल के ऊपर निर्भर है। यहाँ दोस्तों स्थानीय किसानों द्वारा कपास का उत्पादन नहीं किया जाता। ओके, उच्च गुणवत्ता और कम मूल्य की वजह से उसका एक अच्छा बाजार है। यद्यपि देश का यह एक महत्वपूर्ण उद्योग है, लेकिन हाल ही में ओसाका के सूती वस्त्र उद्योग का स्थान अन्य उद्योग जैसे लोह इस्पात, मशीनरी, जहाजरानी, ऑटोमोबाइल, विद्युत उपकरण और सीमेंट ले जा रहे हैं। ओसाका में दोस्तों ये सारे उद्योग पनप रहे हैं। वीडियो को खत्म करते हैं। वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए हमारी GK 2020 YouTube channel के लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।